केम छो पब्लिक। तो आज हम करने वाले हैं जे डबल ई 2024 में पूछा गया सेट्स एंड रिलेशन चैप्टर का एक क्वेश्चन। तो देखते हैं कि जे डबल ई 2024 में इस चैप्टर में से कौन सा क्वेश्चन पूछा गया। Let the relation R1 and R2, यहाँ पे दो रिलेशन हमको दिए गए हैं R1 and R2 on the set. उसके लिए एक सेट दिया हुआ है x is equal to 1 2 3 up to 20, यानी कि इतने एलिमेंट को हमको यूज करना है। Be given by R1 is equal to x y, जब इक्वेशन है two x minus three y is equal to two, यानी कि x एंड y की ऐसी वैल्यू को हमको लेनी है x में से, जिससे यहाँ पे रखने के बाद उसका आंसर क्या मिले, 2 मिले। उसी तरह से R2 के लिए x एंड y की वैल्यू ऐसी लेनी है जिससे minus five x plus four y में अगर हम x की एंड y की वैल्यू मिले तो वो क्या आंसर हो उसका 0। If m and n be the minimum number of element required to be added in R1 and R2 respectively in order to make relation symmetric, then m plus n is equal to क्या होगा। यहाँ पे ये जो पूरा पार्ट है वो आपका एक्स्ट्रा पार्ट है, इसे कुछ काम का नहीं है। आपको सिर्फ x की एंड y की ऐसी वैल्यू फाइंड करनी है जिससे हमारा जो इक्वेशन है वो क्या हो, सेटिस्फाई हो जाए। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इसको। इसको सबसे पहले दो पार्ट कर लेते हैं। ये जो पार्ट है वो ले लेते हैं R1 एंड ये जो पार्ट है उसको ले लेते हैं R2। अब R1 में इक्वेशन क्या है, R1 में हमारे पास इक्वेशन है two x minus three y is equal to two and R two में क्या इक्वेशन है, minus five x plus four y is equal to zero. चलिए सिंपल है। अब तो अब हमको क्या करना है, 1 से लेके 20 के एलिमेंट लेने हैं जिससे क्या हो, हमको जो आंसर पूछा गया है वो हमको मिल जाए। यानी कि अगर हम x की एंड y की वैल्यू यहाँ पे पुट करें तो उसका आंसर क्या हो, 0 हो जाए। सिंपल है। चलिए तो R1 में सबसे पहला जो एलिमेंट आएगा वो क्या होगा, वो होगा 4 एंड 2। चलिए रख के देख लेते हैं। 4 इंटू टू क्या हो जाएगा, 8, माइनस थ्री इंटू टू क्या हो जाएगा, 6, 8 माइनस 6 क्या आंसर होगा, 2। तो ये एलिमेंट सही है। उसके बाद दूसरा एलिमेंट आएगा 7 4।
Seven four, seven into two fourteen, three into four twelve, fourteen minus twelve two, सही है। उसके बाद आएगा ten and six, ten into two twenty minus three into six eighteen, twenty minus eighteen two, सही है फिर ये भी। उसके बाद आएगा thirteen and eight, thirteen into two twenty six, thirteen into three twenty four, twenty six minus twenty four again क्या आएगा टू। उसके बाद ले लेते हैं सिक्सटीन एंड टेन, तो sixteen into two thirty two, ten into three thirty, तो थर्टी टू माइनस थर्टी क्या होगा टू, सही है। उसके बाद आएगा nineteen and twelve, nineteen into two thirty eight and twelve into three thirty six, तो थर्टी एट माइनस थर्टी सिक्स वो क्या होगा टू। तो इतने एलिमेंट आएँगे। अब यहाँ पे देखिए कि क्या दिया हुआ है कि मेक अ रिलेशन सिमेट्रिक, यानी कि सिमेट्रिक मतलब क्या है कि इसका उल्टा अगर हम करें टू फोर तो वो भी क्या होगा हमारे एक्स में होगा ही। तो यहाँ पे टोटल कितने एलिमेंट मिले, one two three four five and six, यानी कि नंबर ऑफ रिलेशन कितने मिले सिक्स, जो हमको फाइंड आउट करने के लिए बोले गए थे। उसके बाद उसी तरह से R2 के लिए फाइंड आउट करना है। R2 में कौन से कौन से एलिमेंट आएँगे। सबसे पहले आएगा four and five, four into five क्या होगा twenty, and five four into five क्या होगा ट्वेंटी, तो माइनस ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी क्या हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि आपको एक फोर का मल्टीपल लेना है, एक फाइव का मल्टीपल लेना है, बाकी कोई भी एलिमेंट नहीं आएगा। फोर का मल्टीपल यानी कि एट, फाइव का मल्टीपल यानी कि टेन। उसी तरह से फोर का मल्टीपल ट्वेल्व, फाइव का मल्टीपल फिफ्टीन एंड अगेन फोर का मल्टीपल सिक्सटीन एंड फाइव का मल्टीपल ट्वेंटी। तो यहाँ पे कितने नंबर पॉसिबल हुए, फोर नंबर पॉसिबल हुए। अब ये है हमारी m की वैल्यू एंड ये है हमारी n की वैल्यू, दोनों का क्या कर देना है सम। वो तो सिक्स प्लस फोर क्या हो जाएगा टेन। यानी कि हमको जो क्वेश्चन पूछा गया था वो कौन सा ऑप्शन सही होगा, यहाँ पे टेन नंबर का जो क्वेश्चन का आंसर है वो क्या होगा, सही होगा।